नमस्कार दोस्तों, Blog and zeal के करंट अफेयर्स प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं अरुण। आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि हाल में ही इंडिया ने न्यूक्लियर वेपन बैन ट्रीटी को रिजेक्ट कर दिया है एक्सेप्ट करने से। 2021 में ये समझौता यूएन द्वारा पेश किया गया था, बट इसे भारत ने साइन करने से मना कर दिया है। इसके बारे में विस्तार से जानेंगे कि इसे एक्सेप्ट करने से, ना एक्सेप्ट करने से हमारे लिए क्या नुकसान और क्या फायदा है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए, इस वीडियो इस ट्रीटी का अगर ऑफिशियल नेम जाने तो इस ट्रीटी का ऑफिशियल नेम है treaty of the prohibition of nuclear weapon. एक एब्रीविएशन भी बनाया गया है TPNW, treaty of the prohibition of nuclear weapon, या तो कह दें न्यूक्लियर वेपन बैन ट्रीटी। ये एक लीगली बाइंडिंग इंटरनेशनल एग्रीमेंट है। मानिए अगर, तो लीगली बाइंडिंग का मतलब क्या हुआ कि अगर भारत इसे साइन कर भी देता है, एक मिनट के लिए मानिए अगर भारत साइन कर देता है तो within a few days, within a few days Bharat को अपने सारे न्यूक्लियर वेपन डिस्ट्रॉय करने होंगे, है ना। देखिए, इसका, इस ट्रीटी को बनाने का मेन एम क्या था? Total elimination of nuclear weapon. Total elimination of nuclear weapon, ये इसका मेन एम है कि न्यूक्लियर वेपन को टोटली एलिमिनेट कर देना। 2017 में ये यूएन द्वारा अडॉप्ट, अडॉप्ट किया गया था और 22 जनवरी 2021 को ये फोर्स में आया था। 22 जनवरी 2021 को ये फोर्स में आया। अगर बात करें तो unite the economics time news का आर्टिकल भी है, अभी छपा हुआ था। देखिए, ये इसकी हेडिंग है, first ever treaty to ban nuclear weapon enters into force. ये ऐसी फर्स्ट टाइम यूएन ने इस टाइप का कोई ऐसा समझौता पास किया है। इसके बारे में ये article the Economics Times news में छपा हुआ है, है ना। First ever treaty to ban nuclear weapon enter into force. अगर बात करें तो इसमें लिखा क्या है? इसमें लिखा यह है कि जिन देशों के पास न्यूक्लियर वेपन होगा, क्या है ये एग्जैक्टली? यह है कि जिन देशों के पास न्यूक्लियर वेपन होगा वो उसे डिस्ट्रॉय कर दें कंप्लीटली। यूएस चाहता यह है कि यूएस चाहता है एक nuclear free world, nuclear free world चाहता है यूएस। अब ये समझौता जो आया है, ये इसमें ये लिखा हुआ है कि सारे कम डिस्ट्रॉय कर देंगे, बट ये कहीं नहीं लिखा हुआ है कि अब ऐसे नए परीक्षण या नए प्रयोग होंगे या नहीं होंगे, नए न्यूक्लियर बॉम्ब्स की टेस्टिंग होगी या नहीं होगी। और ये भी कहीं नहीं लिखा हुआ है कि इस, इस टाइप के न्यूक्लियर वेपन का आयात होगा, एक्सपोर्ट इंपोर्ट होगा या नहीं होगा। तो मतलब खुल के इसके बारे में ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है। यूएस ट्राई तो कर रहा है कि न्यूक्लियर फ्री वर्ल्ड स्टेब्लिश करने के लिए, लेकिन बहुत सारी ऐसी कंट्रीज हैं जो इनको ज्वाइन करने से पीछे हटेंगी, ये तो श्योर है। क्यों? क्योंकि कई ऐसे देश हैं जहाँ पे सोशल मीडिया नहीं है, सोशल मीडिया से कनेक्टेड नहीं है, उनका अपना एक अलग सर्च इंजन है, वो जो चाहते हैं उनकी पब्लिक वहाँ की वही देख पाती है। और अगर मान लीजिए इन्होंने साइन कर भी दिया तो ये दुनिया से कट ऑफ है। दुनिया से cut off in the sense कह दिया जाए कि सोशल मीडिया नेटवर्क के जरिए ये दुनिया से कट ऑफ है। और अगर ये डिस्ट्रॉय कह भी देते हैं इस ट्रीटी में साइन करके कि हाँ हमने डिस्ट्रॉय कर दिया, तो इसकी गारंटी नहीं ली जा सकती कि हाँ उन्होंने डिस्ट्रॉय कर ही दिया है, है ना। अब न्यूक्लियर वेपन वाले ऐसे कई देश हैं जो आए दिन न्यूज़ में हमें देखने को मिलता है। अगर वन ईयर की न्यूज़ उठा के देखें तो चार से पाँच बार ऐसे कंट्रीज जरूर होते हैं जो न्यूक्लियर वेपन की थ्रेट देते रहते हैं अपने पड़ोसी देशों के साथ जब उनके रिलेशंस खराब होते हैं या किसी अदर कंट्रीज के साथ, है ना। कहने का मतलब ये है कि अगर डिफेंस के लिए देखा जाए तो ये न्यूक्लियर वेपन की जो थ्रेट देते हैं वो अपने डिफेंस के लिए यूज करते हैं। न्यूक्लियर वेपन की थ्रेट डिफेंस के लिए यूज करते हैं तो बहुत सारे वार होने से भी बच जाते हैं कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो, है ना भाई। अगर पता है कि अपोजिट कंट्री के पास न्यूक्लियर वेपन है तो एक कंट्री ऑलरेडी जिसके पास न्यूक्लियर वेपन है वो सोचेगी कि यार अगर दोनों स्टार्ट करते हैं तो जाहिर सी बात है दोनों का नुकसान बहुत ज़्यादा होगा। तो न्यूक्लियर वार एक बहुत बड़ा मानवता के लिए अभिशाप टाइप का है। अगर देखा जाए कि तो यूएन की तरफ से ये केवल एक प्रयास टाइप का है। उसका मानना ये है कि ये वेपन इतने घातक हैं कि अगर इनका यूज हुआ तो मानवता इतनी पीछे चली जाएगी कि जिनको हम सब मिलकर अगर चाहें तो भी ओवरकम नहीं कर सकते, है ना। अब देखिए अगर हमारे सबसे फेमस एक वैज्ञानिक की बात करें तो बड़े ही फेमस साइंटिस्ट हैं एल्बर्ट आइंस्टीन। एल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा था वर्ल्ड वार फोर को लेकर कुछ एक बात कही थी कि I know with what weapon W W three यानी कि world war three will be fought, but world war four will fought with stick and stone. क्या मतलब है इसका? उन्होंने क्लियर कहा था कि मुझे नहीं पता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू थ्री यानी कि वर्ल्ड वॉर थ्री में जो वेपन यूज होने वाले हैं वो इतने हाईटेक एयरक्राफ्ट होंगे, इतने डिस्ट्रॉयर एयरक्राफ्ट होंगे, इतने डिस्ट्रॉयर मिसाइलें होंगी, इतने डिस्ट्रॉयर बॉम्ब्स होंगे वो कि किस टाइप की चीज़ें यूज करने जा रही हैं ये मुझे नहीं पता है। बट मैं इतना जरूर श्योर हूँ कि वो आने वाले वर्ल्ड वार फोर में अगर देखा देखा जाए तो वर्ल्ड वार फोर जो होगा वो उसके लिए कुछ बचेगा नहीं। तो हम स्टिक और स्टोन से ही, केवल डंडे और पत्थरों से ही युद्ध कर पाएंगे अगर वर्ल्ड वार फोर हुआ तो। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड वार थ्री जो होगा उसमें सब कुछ तहस नहस कर देगा वो, है ना। इस टाइप का वर्ड अल्बर्ट आइंस्टीन ने बहुत पहले ही कह दिया था, इस टाइप की लैंग्वेज कही थी ना, ठीक है। तो देखिए अब अगर देखा जाए तो ये कोई पहला ऐसा समझौता तो होने नहीं जा रहा है कि इस टाइप के न्यूक्लियर वेपन को लेके अगर देखा जाए तो न्यूक्लियर केमिकल बायोलॉजिकल वॉरफेयर कई बार सोच के ही हिला देते हैं लोगों को। तो अगर इसमें ध्यान से देखा जाए तो कई बार अगर माइंड आप रिकलेक्ट कीजिए तो chemical weapon conservation, cluster munitions और बायोलॉजिकल वेपन, इन सबको लेके कई ऐसे जो है समझौते किए गए हैं जिनमें ये कहा गया है कि न्यूक्लियर वेपन के या बायोलॉजिकल या केमिकल वेपन वेपन के development, production, use of chemical weapon, इन सब को जो है प्रोहिबिट किया गया है इस इस टाइप के समझौतों में। बट ये कहीं, ये लगभग सारे देशों ने मिलकर साइन किया हुआ है, बट ये कहीं भी ऐसा क्लियर नहीं हुआ है, ऐसा क्लियर नहीं हुआ है, हम ऐसा नहीं कह सकते हैं, इस चीज़ की कोई सिक्योरिटी नहीं है कि आने वाले समय में इस टाइप के वेपन यूज हो या ना हो, होंगे या नहीं होंगे। अगर बात करें यूएस की तो यूएस यूएनएससी के हिसाब से, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के हिसाब से अगर बात करते हैं तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के हिसाब से जो जो एनपीटी यानी कि Non Proliferation Treaty है, सॉरी यहाँ पे ट्रीटी होना चाहिए, ट्रीटी है, इसके द्वारा रिकॉग्नाइज्ड केवल पांच ऐसे कंट्रीज हैं जो न्यूक्लियर वेपन के लिए आधिकारिक तौर तौर पे रिकॉग्नाइज किए गए हैं न्यूक्लियर वेपन के लिए। कौन कौन से हैं हम सब ने जाना, यूएसए, फ्रांस, रूस, चीन और यूनाइटेड किंगडम। संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस, रूस, चीन और यूनाइटेड किंगडम ऐसे हैं जो एनपीटी यानी कि Non Proliferation Treaty द्वारा रिकॉग्नाइज किए गए हैं न्यूक्लियर वेपन के लिए। देखिए न्यूजीलैंड तो इस ट्रीटी को जो है, जो अभी समझौता भारत ने रिजेक्ट किया, भारत ने क्या कह के रिजेक्ट किया? भारत ने तो ये कह के रिजेक्ट किया है कि 2017 में जो इसके लिए निगोशिएशंस हुए थे उनमें भी भारत ने भाग नहीं लिया था, और इसका जो फॉर्मेशन है, इसका जो फॉर्मेट है, इसका जो फाउंडेशन है, उसकी भी कोई गारंटी नहीं है कि ये हंड्रेड परसेंट सक्सेस होगा ही, है ना। इंडिया ने ये भी कहा है कि हाँ हम सपोर्ट करते हैं इसको कि न्यूक्लियर फ्री वर्ल्ड हो, न्यूक्लियर वेपन फ्री वर्ल्ड हो, बट अभी इस पर साइन करने से मना कर दिया है, है ना। अगर बात करें इसको लेके तो ये कोई पहली पहल नहीं है। 2016 में, सोलह में, 2017 में, सॉरी 2017 में नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में एक कैंपेन चलाया गया था। क्या था? International campaign to abolish nuclear weapon. International campaign to abolish nuclear weapon ये चलाया गया था 2017 में नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में, और इसे नोबेल पीस प्राइज भी मिला था। ये इतने बड़े लेवल पे हुआ था कि इसे नोबेल पीस पीस प्राइज भी मिला था, नोबेल शांति पुरस्कार भी मिला था इस कैंपेन को। तो ये जो कैंपेन चलाया गया था उसी के तर्ज पे ये ट्रीटी लाई गई है यूएन द्वारा। अब इसमें किन किन देशों ने अपनी सहमति दी है, ये मानिए कि न्यूजीलैंड तो ने तो साइन भी कर दिया है, न्यूजीलैंड ने इस ट्रीटी पे साइन भी कर दिया है। अफ्रीका की बात करें तो अफ्रीका के कुछ देशों ने, यहाँ आप ग्रीन कलर का पोर्शन देख रहे हैं, ग्रीन कलर का कुछ ऐसा पोर्शन है जिन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है इस ट्रीटी को। दक्षिण अमेरिका और उत्तरी अमेरिका की बात करें तो दक्षिणी अमेरिका और उत्तरी अमेरिका में, उत्तरी अमेरिका में देखें तो मैक्सिको, मध्य कंट्रीज, मध्य अमेरिकन कंट्रीज जिसमें आते हैं Belize, Guatemala, Honduras, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica, Panama. और बात करें तो वेस्ट इंडीज, वाले देश। और दक्षिणी अमेरिका की अगर बात करें, दक्षिणी अमेरिका की बात करें तो इक्वाडोर, पेरू, उरुग्वे, इन सब देशों ने, इन सब कई देशों ने इस ट्रीटी पे सिग्नेचर कर दिया है। कजाकिस्तान, नेपाल ने तो सिग्नेचर कर दिया है, बस इसको एक्सेप्ट करना बाकी है। बांग्लादेश, मैक्सिको और सारे कई कंट्रीज ने इसे एक्सेप्ट कर लिया है, न्यूजीलैंड वगैरह को ले लें। लेकिन कोई ऐसी बड़ी कंट्रीज ने एक्सेप्ट नहीं किया है जो न्यूक्लियर वेपन का भारत जैसी, Bharat, Pakistan, North Korea, China, इन सब बड़े देशों ने जो आगे बढ़ने की रेस में सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हैं, इन लोगों ने कोई ऐसा एग्रीमेंट, इन लोगों ने इस टाइप के कई कोई देश जो है इस एग्रीमेंट को एक्सेप्ट करने के लिए राजी नहीं हो रहे हैं, है ना। अब यूनाइटेड नेशन की इस पहल कहाँ तक कारगर होती है ये जानने के लिए देखते हैं। इन्होंने ठानी है वर्ल्ड को न्यूक्लियर फ्री बनाने के लिए, बट ये कहाँ तक सिद्ध होती है, अपने अपना राय, अपनी राय जरूर दीजिएगा, अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। आज का वीडियो कैसा लगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।